Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. साल 2024 का BRICS Summit को Russia के शहर कजान में ऑर्गेनाइज किया जा रहा, जो कि शुरू हुआ 22 तारीख को और खत्म होगा 24 तारीख को, यानी कि तीन दिनों के लिए। और इस समिट में पार्टिसिपेट करने के लिए हमारे पीएम मोदी ऑलरेडी Russia पहुंच चुके हैं, जहां पे जब वो Russia पहुंचते हैं तो उनका काफी भव्य तरीके से स्वागत किया जाता है और उसके बाद वो मिलते हैं रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से। और वैसे भी जब पीएम मोदी और रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन कहीं पे भी मिलते हैं तो इनके जो मिलने का अंदाज होता है वो काफी अलग होता है, जो कि हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज या मीडियाज इस अंदाज को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते होंगे। इस वीडियो में हम बहुत ही बेसिक बातों के ऊपर ध्यान देंगे कि आखिर में ये BRICS है क्या, कब इसके फॉर्मेशन हुए, कितने इसके मेंबर्स हैं, और साथ में हम इस बात पे भी फोकस करने वाले हैं कि साल 2024 का BRICS Summit भारत के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, और साथ में हम इस बात पे भी फोकस करेंगे कि रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन साल 2024 का BRICS Summit को ऑर्गेनाइज करके यूएसए और कुछ वेस्टर्न कंट्रीज को क्या संदेश भेजे हैं। BRICS क्या है, कितने इसके मेंबर्स है, कब इसके फॉर्मेशन हुए, हम ये सारी बातों को जानेंगे। लेकिन उससे पहले हम कुछ और भी बेसिक बातों को हम जान लेते हैं। सबसे पहले हम एक बात का ध्यान रखें कि जब भी हम किसी मीटिंग को रेफर करते हैं और उस मीटिंग के पीछे अगर समिट वर्ड यूज होता है तो इसका मतलब होता है कि उस मीटिंग में अलग-अलग देशों के जो हेड ऑफ स्टेट्स हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहें तो भारत की तरफ से पीएम मोदी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वही China की तरफ से प्रेसिडेंट शी जिन पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और साल 2024 के BRICS Summit में टोटल 36 कंट्रीज के जो हेड ऑफ स्टेट्स हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो कि नंबर अपने आप में काफी मैसिव हो जाता है। और साथ में यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस भी 2024 के BRICS Summit में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो कि किसी भी तरीके से आप समझ सकते हैं कि यूएस और उसके अलाइज को एंटोनियो गुटेरेस के द्वारा ये किया गया काम बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। BRICS का फुल फॉर्म है Brazil, Russia, India, China, South Africa और इस ग्रुप को बनाया गया था साल 2009 में और साल 2010 में इस ग्रुप को ज्वाइन करता है South Africa और साल 2024 में इसमें टोटल आपके हो जाते हैं 10 कंट्रीज और ये 10 कंट्रीज मिला के दुनिया के टोटल ऑलमोस्ट आपके 50% जो वर्ल्ड पॉपुलेशन होते हैं उसको रिप्रेजेंट करते हैं और साथ में ऑलमोस्ट 25% से भी अधिक दुनिया का वर्ल्ड इकोनॉमी को रिप्रेजेंट करते हैं। और इस ग्रुप को अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इसमें जितने भी जो कंट्रीज हैं उनके संबंध वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के साथ अच्छे नहीं हैं। और ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों वेस्टर्न मीडियाज BRICS के बारे में बहुत सारी नेगेटिव बातों को फैलाते हैं। लेकिन जब भी बात किया जाए शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में या स्पेसिफिकली BRICS के बारे में, तो वेस्टर्न मीडियाज का अगर आप आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा पढ़ के कि नेगेटिव साइड को ज्यादा फोकस किया जा रहा और पॉजिटिव साइड को ऑलमोस्ट ना के बराबर फोकस किया जा रहा। साल 2023 के BRICS Summit को South Africa में ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसमें कि चार नए देश ज्वाइन करते हैं BRICS को, जिनके नाम रहते हैं Egypt, Ethiopia, Iran और यूएई। हालांकि इनके अलावा भी दो और देशों को इनविटेशन भेजा गया था, एक है अर्जेंटीना और दूसरा है सऊदी अरेबिया। जहां तक हम बात करें अर्जेंटीना के बारे में तो अर्जेंटीना को अभी एक नया प्रेसिडेंट मिला है जिनका नाम है जेवियर, और उन्होंने बहुत ही खुले शब्दों में ये कह दिया कि वो BRICS को एज एन कम्युनिस्ट ग्रुप देखते हैं और इसीलिए वो किसी भी तरीके से BRICS को ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं। उनके जो विचार है वो काफी हद तक हम कह ले कि प्रो यूएस विचार हैं। और जहां तक हम बात करें सऊदी अरेबिया के बारे में तो वैसे सभी ग्रुप्स को सऊदी अरेबिया ज्वाइन नहीं करना चाहता है जिस ग्रुप में ऑलरेडी Iran प्रेजेंट हो। और वैसे भी अगर आप बात करें तो सऊदी अरेबिया के जो संबंध है वो यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज के साथ काफी अच्छे हैं। यहाँ पे मैं एक बात और जोड़ना चाहूंगा, वो ये है कि जैसे कि अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट ने बहुत ही साफ शब्दों में कहा कि वो इस ग्रुप को एज एन कम्युनिस्ट ग्रुप देखते हैं और वो इसीलिए इस ग्रुप को ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं, लेकिन सऊदी अरेबिया की तरफ से ऐसा कुछ भी अब तक नहीं कहा गया है, यानी कि ना ही तो उनके तरफ से हाँ कहा गया है ना ही तो ना कहा गया है। और अगर बात किया जाए कि साल 2024 का BRICS Summit भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है, तो जैसा कि हमें मालूम है कि साल 2020 के जून के महीने से भारत और China के बीच में संबंध बेहद खराब हो जाते हैं गालवान वैली के क्लैश के बाद। उसके बाद भारत की तरफ से लगभग पचास हजार या उससे भी अधिक फोर्सेस का जो डिप्लॉयमेंट होता है वो ईस्टर्न लद्दाख के रीजन में कर दिया जाता है। ऐसा ही कुछ किया जाता है China के द्वारा भी। तो साल 2024 का जो BRICS Summit है, यहाँ पे हमारे पीएम मोदी और चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिन डायरेक्टली मिलेंगे और चांसेस ये भी काफी हाई हैं कि जो बहुत सारे मुद्दे डिस्प्यूटेड हैं उसके ऊपर भी बात हो, क्योंकि पीएम मोदी भी हमारे देश के हेड ऑफ स्टेट हैं और वैसे ही चाइनीज प्रेसिडेंट भी हेड ऑफ स्टेट हैं। तो यहाँ पे जो पॉसिबिलिटीज बनता हुआ दिख रहा वो ये दिख रहा कि आने वाले दिनों में China और भारत के बीच में जो संबंध है वो अच्छे होंगे। और ऐसा नहीं है कि अपने पीएम मोदी सिर्फ शी जिन से मिलेंगे, बल्कि एज पर रशियन मीडिया यहाँ पे 36 कंट्रीज के हेड ऑफ स्टेट पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो एक चीज को आप सोच के देखिए कि ये एक अपने आप में बहुत ही बड़ा मोमेंट है जहां पे एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको इतने देश के हेड ऑफ स्टेट्स मिलेंगे। अगर आप इसी मीटिंग को इंडिविजुअली करते हैं तो ना जाने यहाँ पे कितने साल लग जाते हैं। और जहां तक बात किया जाए Iran का, तो Iran भी मिडिल ईस्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है और भारत और Iran के बीच में जो संबंध है वो फेयरली अच्छे हैं। और वैसे भी चाबहार पोर्ट में भारत के अपने इन्वेस्टमेंट है। और जहां तक बात किया जाए तो दुनिया के जितने भी जो अलग-अलग ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पे यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज का डोमिनेंस हमें साफ देखने को मिलता है। जैसा कि मैंने बताया कि यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने इस इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लिया और जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक वो ऑलरेडी Russia पहुंच चुके हैं। तो इस चीज को यूएसए और उसके अलाइज कभी भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहेंगे। वहीं पे अगर बात किया जाए तो ऑलमोस्ट ढाई साल से ऊपर हो चुके हैं Russia और यूक्रेन के वॉर में, जहां पे पिछले साल इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के द्वारा व्लादिमीर पुतिन को एक वॉर क्रिमिनल डिक्लेयर किया जाता है। और उसके बाद अगर आप अपने देश में एक ऐसा समिट को ऑर्गेनाइज करते हैं जहां पे 36 कंट्रीज के वर्ल्ड लीडर्स आते हैं, मिलते हैं, बैठते हैं और आप डायरेक्टली उनसे बात करते हैं, तो यहां से एक बहुत ही स्ट्रांग मैसेज जाता है पूरे दुनिया को, खास करके वेस्टर्न कंट्रीज को, कि किसी भी तरीके से Russia अंडर प्रेशर नहीं है। और खास करके जब से Russia यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हुआ तब से लगभग साढ़े पंद्रह हजार सैंक्शंस लगाए जा चुके हैं Russia के ऊपर। तो अगर आप व्लादिमीर पुतिन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये उनके पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी इंपॉर्टेंट समिट था। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.